गर्मियों का मौसम चल रहा है रोज़ रोज़ क्या सब्ज़ी बनाएँ कुछ समझ नहीं आता है। तो आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़्यादा सिंपल लंच की थाली की रेसिपी लेके आई हूँ। आप अगर इसे एक बार ट्राई कर लेंगे ना तो आप इसके फ़ैन हो जाएँगे। खाना बहुत ज़्यादा सिंपल है लेकिन टेस्टी बहुत ज़्यादा है और बहुत ही आसानी से बन जाता है। रोज़ अगर आप नॉर्मल नॉर्मल खाना खा रहे हैं तो एक बार आप इसे ट्राई करना, टेस्ट भी चेंज हो जाएगा और साथ ही साथ ये खाना सबको पसंद भी आने वाला है। तो चलिए जल्दी से इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हम बनाएँगे हल्दी की सूखी सब्ज़ी। तो इसके लिए मैंने Kacchi haldi ले ली है और इसे भी अच्छे से छील के और इस तरह से पानी में डाल दिया है। पानी में डालने से हल्दी जो है बिल्कुल भी काली नहीं पड़ती है। तो उसके बाद में अभी हम इसे कद्दूकस कर लेंगे। इस सब्ज़ी को आप तीन तरह से बना सकते हैं, या तो इस तरह से आप कद्दूकस कर सकते हैं या फिर इसे कूट भी सकते हैं, जो हमामसा वगैरह होता है उसमें आप कूट सकते हैं इसको, और या फिर इसे बारीक बारीक कट भी कर सकते हैं। जैसा भी आपको टेस्ट पसंद हो आप इस तरह से इसे बना सकते हैं। साथ में थोड़ी सी जो लहसुन है ना इसको भी साथ में कद्दूकस कर लेंगे। और अब हम गैस पर एक कढ़ाई चढ़ा लेंगे और इसमें एक चम्मच भर के तेल डाल देंगे। तेल जब गर्म हो जाएगा ना तब हम इसमें जीरा डाल देंगे। आप चाहें तो हरी मिर्च को भी कूट के इसमें डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने सिर्फ जीरा डाला है और साथ में थोड़ी सी हींग डाली है। और इसके बाद में जो हमने कद्दूकस करके हल्दी तैयार कर रखी थी उसको हम इसमें ऐड कर देंगे। ये सब्ज़ी बनाना बहुत ही ज़्यादा सिंपल है और ये सब्ज़ी बहुत ज़्यादा हेल्दी होती है, क्योंकि हल्दी खाना हमारे हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा होता है। तो ये बहुत ही आसानी से बन जाती है। साथ ही साथ आप इसे एक दो हफ्ते तक स्टोर करके भी रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती, बिना फ्रिज के भी आप रख सकते हैं। और अगर आप फ्रिज में रखते हैं तो महीने भर तक भी ये ख़राब नहीं होगी और ये खाने का टेस्ट को काफ़ी बढ़ा देती है। तो अभी हम इसमें थोड़े से मसाले ऐड कर देते हैं, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देना है और साथ में थोड़ा सा यहाँ पे हल धनिया पाउडर डाल देंगे, हल्दी इसमें डालने की ज़रूरत नहीं है। और इसी के साथ में तीखे के लिए लाल मिर्च डाल देंगे। अगर आप चाहें तो यहाँ पे हरी मिर्च को कूट के ऐड कर सकते हैं, तो लाल मिर्च डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। या फिर जो रेड चिली फ्लेक्स है वो भी आप ऐड कर सकते हैं, जो भी आपके पास हो और जो टेस्ट में आपको पसंद हो वो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। और इसे अच्छे से भून लेंगे। अब जब तक हल्दी की सब्ज़ी बन रही है फटाफट से aravi ki sabji भी तैयारी कर लेते हैं। तो अरवी को मैंने इस तरह से बॉईल करके और रख लिया था। जैसे आलू को हम बॉईल करते हैं इसी तरह से आपको बॉईल कर लेना है। और इसके बाद बहुत ही आसानी से इसके जो छिलके हैं ना निकल जाते हैं। aravi ki sabji बनाने के भी काफ़ी सारे तरीके होते हैं, लेकिन सबसे कम मसाले में बहुत ही आसान तरीके से ये तरीका होता है और makke ki roti के साथ काफ़ी सही लगता है। तो इस तरह से छिल लेना है आपको अरवी को और बीच-बीच में जो हल्दी की सब्जी हम बना रहे हैं इसे भी चलाते जाना है। मतलब थोड़ी सी देर के लिए अच्छे से पका लेना है जब तक कि इसका पानी अच्छे से सूख जाए, तो हल्दी की सब्ज़ी बनके तैयार हो जाती है। अभी हल्दी की सब्ज़ी को रख दिया है साइड में निकाल के। फिर से कढ़ाई चढ़ा ली है, तेल डाल दिया है, राई जीरा और थोड़ी सी हींग डाल देंगे हम इसके अंदर। और लहसुन का इसमें छोंक लगाएँगे, लहसुन का टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। तो मैंने दस से बारह लहसुन की कली को इस तरह से कट कर लिया था और लहसुन की कली डाल देंगे, साथ में हरी मिर्च भी डाल देंगे। तो यहाँ पे चार से पाँच हरी मिर्च को डाल देना है और अच्छे से हरी मिर्च को एक मिनट के लिए भून लेना है। इसमें मसाले बहुत ही मिनिमम जाते हैं, लेकिन टेस्ट काफ़ी अच्छा लगता है। तो आप एक बार इस तरह से ट्राई करना। अब इसी के साथ में दो मीडियम साइज़ के टमाटर को भी कट कर लिया है और वो भी इसके अंदर डाल देंगे। टमाटर को हम पहले अच्छे से थोड़ा सॉफ्ट होने देंगे ऑयल के अंदर ही, उसके बाद हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गया है तो अब हम इसमें मसाले डाल देंगे। जो मसाले मैं इसमें डाल रही हूँ, इनको मैंने थोड़ी देर के लिए पानी डाल के रख दिया था ताकि मसाले अच्छे से फूल जाए। तो नॉर्मल जो बेसिक से मसाले हम खाते हैं, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, मिर्च पाउडर और साथ में टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक है, इन सबको एक कटोरी में निकाल के और थोड़ा सा पानी डाल के रख दिया था और वही मैंने इसमें ऐड किया है। तो अभी इसको अच्छे से पका लेंगे। अभी देख सकते हैं ऑयल सेपरेट हो गया है, तो बस मसाले जो है ना अच्छे से पक गए हैं। तो आपको जितना भी मतलब सब्ज़ी की क्वांटिटी चाहिए उस हिसाब से आप पानी इसमें ऐड कर सकते हैं। ये सब्ज़ी जो है ना थोड़ी लिक्विड फॉर्म में होती है, बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं बनानी है क्योंकि जो अरवी होती है ना वो काफ़ी चिकनी होती है, तो इसलिए इसको थोड़ा सा हम मतलब लिक्विड फॉर्म में रखेंगे और साथ ही इसको मक्की की रोटी के साथ खाएंगे, इसलिए थोड़ा लिक्विड ही बना रहे हैं। आप इसकी कंसिस्टेंसी अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं जैसा भी आपको पसंद हो। जो अरवी यहाँ पे छिल के रखी थी ना उसको हल्का सा हाथों से मैश कर लिया है। अरवी काफ़ी चिकनी होती है तो अभी एक जगह इकट्ठी हो रही है, लेकिन जैसे ही सब्जी में अच्छा सा बॉईल आएगा अरवी जो है ना अच्छे से मिक्स हो जाएगी इसके अंदर। तो अभी देख सकते हैं सब्जी में काफ़ी अच्छा सा बॉईल आ गया है। तो अच्छे से मिक्स कर लेंगे, एक दो मिनट के लिए हम इसे उबाल लेंगे और उसके बाद में इसमें धनिया डाल देंगे। तो इस तरह से हमारी aravi ki sabji जो है ना बनके तैयार हो जाएगी। सबसे आसान तरीका है इस तरह से सब्जी बनाने का। और रोज़ रोज़ हम ग्रेवी वाली सब्जी नहीं खाते, खासकर गर्मियों में तो आ, मतलब ज़्यादा तीखा खाना नहीं खाते, तो आप इस तरह से सिंपल खाना बना सकते हैं और ये बहुत ही टेस्टी लगती है। अगर आपने इस तरह से aravi ki sabji आज दिन तक नहीं बनाई है तो आप ज़रूर से ट्राई करना, बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। इसे आप इसे गेहूं की रोटी के साथ भी खा सकते हैं, लेकिन मक्की की रोटी के साथ इसका टेस्ट जो है ना काफ़ी सही लगता है। तो चलिए सब्जियां दोनों हमारी बन गई है, फटाफट से मक्की की रोटी भी बना लेते हैं। यहाँ पे मैंने मक्की का आटा ले लिया है। यहाँ पे जो आटा मैंने लिया वो पीली वाली मक्की का आटा लिया है, तो आपके पास पीला या सफ़ेद जो भी आटा हो आप ले सकते हैं। वैसे मैंने मक्की की रोटी बनाना काफ़ी बार बता दिया है बहुत सारी वीडियो में, सेपरेट वीडियो भी मैंने इसकी बना रखी है, आप चाहें तो वहाँ पे भी जाके और देख सकते हैं। और बहुत ही आसान होता है, बस मक्की का जो रोटी हम बनाते हैं ना, इसका जो आटा हम लगाते हैं इस तरह से आपको मसल मसल के अच्छे से लगाना है। एकदम जब चिकना हो जाए आटा उसके बाद ही आपको रोटी बनाना स्टार्ट करनी है। और हाथ पे बहुत आसानी से मक्की की रोटी बन जाती है। अगर इस तरह से नहीं बना पाते तो आप कोई भी पन्नी वगैरह पे भी बना सकते हैं।
लेकिन मैं हमेशा जनरली इस तरह से हाथ से ही मक्की की रोटी बनाती हूँ, पन्नी वगैरह पे नहीं बनाती हूँ। तो अभी देख सकते हैं बस आटा अच्छे से लगा लिया है। इस तरह से आपको एक लोई लेने के बाद में इस तरह से फैलाना है और दोनों हाथों से एकदम थपथपाते हुए आपको रोटी बना लेनी है। जब आप इसका आटा अच्छे से लगा लोगे तो रोटी में बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं आएंगे और बहुत ही आसानी से आप मक्की की रोटी जो है बना पाएंगे। तो अभी गैस पर तवा गर्म हो गया था तो मैं यहाँ पे आयरन वाले तवे पे बना रही हूँ। आप चाहे तो जो मिट्टी का तवा होता है उस पर बना सकते हैं। मैंने यहाँ पे आयरन वाला तवा लिया है, इसे घी से थोड़ा सा ग्रीस कर लिया था। अगर आप बिगिनर हैं और आपसे मक्की की रोटी अच्छे से नहीं सीखती है तो आप इस ट्रिक से बना सकते हैं, बहुत ही आसानी से बन जाती है और घी लगाने से रोटी काफ़ी सॉफ्ट भी बनती है और टेस्ट भी अच्छा आता है। तो पहले आप तवे को ग्रीस करके रोटी डाल सकते हैं, उसके बाद में गैस की फ्लेम को मीडियम पे करना है और अच्छे से अलटते पलटते हुए घी लगा लेना है ताकि रोटी सिक भी अच्छी जाएगी और रोटी बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बन के तैयार होती है। तो अभी देख सकते हैं रोटी अच्छे से सिक गई है। तो इसी तरह से बाकी की सारी रोटियां भी मैं बना लूँगी और जल्दी से हम रोटी को सर्व कर देंगे। रोटी बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनी थी और टेस्टी तो बहुत ज़्यादा थी। तो आप भी अगर सिंपल खाना खा खा के बोर हो गए ना तो इस तरह से आप ट्राई कर सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और Healthy भी होता है, क्योंकि हल्दी और अरवी काफ़ी Healthy होती है, खाना चाहिए हमें, हमारी डाइट में इसे शामिल करना चाहिए। वैसे तो जनरली अरवी की और हल्दी की सब्ज़ी जो है ना ठंड में ज़्यादा बनती है, लेकिन गर्मियों में भी आप इसे बना सकते हैं, कोई नुकसान नहीं करती है। जब आप घर पे कोई सब्ज़ी ना हो तब आप इसे ट्राई कर सकते हैं। तो इस तरह से मैं आपके लिए डेली नई नई वीडियो लेके आती रहती हूँ। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and thank you for watching.